हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर आपकी एक वेबसाइट है और आपकी जो वेबसाइट है उसमें आपको एरर देखने को मिल रहा है और आप बिल्कुल नए हैं या फिर वेबसाइट के बारे में कम जानते हैं या फिर बिल्कुल नहीं जानते हैं, तो आप किस तरीके से उस एरर को ठीक कर पाएंगे। इसी के साथ में अगर आपकी जो वेबसाइट है उसकी हेल्थ यानी कि ख़राब है, उस पर लिखा हुआ आ रहा है या फिर किसी भी तरीके से थोड़ा बहुत कमी आ रही है, तो उसे आप किस तरीके से चेक कर पाएंगे और सारी चीज़ों को आप खुद से ही कस्टमाइज़ कर सकते हैं, तो वो किस तरीके से कर सकते हैं आज की इस video में मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताने वाला हूं। तो चलिए video शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपने अभी तक वीडियोस को लाइक नहीं किया तो वीडियोस को लाइक कर दें। मिलते हैं video के लास्ट में।
तो सबसे पहले हम अपनी वेबसाइट को यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर चलिए अपना पासवर्ड डालकर और मैं यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद आपकी जो वेबसाइट है उसका डैशबोर्ड यहाँ पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर मिल जाएगा site health, ठीक है। अब जिन वजह से कारण यहाँ पर कमियाँ आती होंगी या जो भी आइटम होंगे वो आप यहाँ पर site health पर सिंपली क्लिक करेंगे, आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। इसका एक दूसरा तरीका और भी है, जैसे कि आप यहाँ पर अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड पे हैं, अगर ये आपका नोटिफिकेशन यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है तो आप कहाँ से देख सकते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर नीचे कहीं पर भी तो देखने को मिलेगा नहीं। आपको यहाँ चाबी वाले ऑप्शन पर जाएंगे और आपको यहाँ पर मिल जाएगा site health, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में आपकी यहाँ पर रिफ्रेश होगा, जिस भी तरीके की आपकी साइट होगी वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। जैसे कि मेरी गुड है, अभी सही चल रही है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर देख सकते हैं site health status, बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस प्रकार की आपकी साइट चल रही है, ठीक है। तो इसे आप यहाँ पर रिमूव भी कर सकते हैं और आप यहाँ पर यानी कि इन थीम्स वगैरह को यूज भी कर सकते हैं और आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सिक्योरिटी पे सिंपली क्लिक करूँगा। पहले मैं यहाँ से अपडेट कर लेता हूँ। मैंने अपना पासवर्ड डाल कर यहाँ पर लॉगिन कर चुका हूँ, ठीक है। उसके बाद में अब एक एरर यहाँ पर जो आ रहा था वो हट चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर आ रहा है एक सिक्योरिटी थीम्स को लेकर। मैं पहले यहाँ पर डैशबोर्ड पे जाता हूँ और उसके बाद में आप देख सकते हैं एक यहाँ पर एरर रह गया है, ठीक है। बाकी क्या एरर हैं वो हट चुके हैं। तो इस तरीके से आप ठीक कर सकते हैं। चाबी पे जाता हूँ और सॉरी मैं चाबी पे जाता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर site health, इस पर मैं सिंपली क्लिक करता हूँ। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जैसे कि ये है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सिंपली परफॉर्म्स पर सिंपली क्लिक करूँगा और उसके बाद में मैं थीम्स पर सिंपली क्लिक करूँगा, ठीक है। हालांकि आप यहाँ पर सिंपली क्लिक करेंगे तो आप इसके बारे में पढ़ भी सकते हैं, ठीक है, और आप यहाँ से सारी चीज़ों को चेक भी कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि किस तरीके की कमी है। अगर आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत आती है तो आप इसे ट्रांसलेट कर सकते हैं लैंग्वेज से रिलेटेड, ठीक है, क्योंकि मुझे, मैं भी यहाँ पर कोई शर्माने वाली बात नहीं है, क्योंकि मैं भी इसे ट्रांसलेट ही कर लेता हूँ बाजी टाइम, क्योंकि मुझे कुछ समझ में नहीं आता है तब, ठीक है। उसके बाद में हमने थीम्स वाले पर सिंपली क्लिक किया, जो यहाँ पर नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा था। तो यहाँ पर यह है कि जैसे कि जनरेट wordpress का है और मैं यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है, तो मैंने इसे यूज किया है अपनी वेबसाइट में, ठीक है। तो मैं इस पर सिंपली क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद में ये वाला थीम्स मैं यूज कर रहा हूँ अपनी वेबसाइट में, ठीक है। अब ये वेबसाइट के जो थीम्स में क्या होगा कि आप यहाँ पर सारी चीज़ों को यानी कि मैनेज कर सकते हैं, ठीक है, जैसे कि लोगो वगैरह अपनी वेबसाइट का या फिर नेम वगैरह, ठीक है, तो वो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं, स्टोरेज वगैरह आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, जैसे कि सेट आइडेंटिफिकेशन, ठीक है, जो कि आप देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर जो आपकी वेबसाइट का नेम है आपको वो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो वेबसाइट के आगे आता है टैग लाइन, ठीक है, ये वो वाली चीज़ है। उसके बाद में अपनी वेबसाइट का आप यहाँ पर साइज के लिए, लोगों के लिए बड़ा छोटा भी यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है, देख सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पर ये सारी चीज़ आपको देखने को मिल ही जाती हैं इसमें, तो आप इन सारी चीज़ों को कर सकते हैं। उसके बाद में एग्जाम्पल के तौर पर हम मान लेते हैं अगर हमें जो हमारा लिखा हुआ है उसे हमें चेंज करना है, तो जैसे कि मैं इसे पहले पब्लिश कर देता हूँ ताकि ये छोटा बड़ा ना हो, ठीक है। अब हमें जो लिखा हुआ है इसका कलर वगैरह चेंज करना है तो वो हम किस तरीके से करेंगे, जैसे कि फिर हम कंटिन्यू पर सिंपली क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर देखेंगे जैसे कि मैंने यहाँ पर जो लोगो था मैंने बड़ा किया है वो बड़ा ही है, छोटा नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर अब आपको देखने को मिल जाएंगे जैसे कि लोगो और उसके बाद में यहाँ पर ये, ये ठीक नहीं है, मैं इसे यहाँ से बैक कर देता हूँ, ये कलर वाला नहीं है, ये है कलर वाला, ठीक है। तो मैं इस पर सिंपली क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। अब ये कहाँ का दिखाएगा, जैसे कि मैं ये वाला सेलेक्ट करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरीके से जो आपका लिखा हुआ है वो यहाँ पर हो जाएगा। तो आप अगर आप इसे चेंज करना चाहें तो आप यहाँ पर बहुत ही सिंपली तरीके से यहाँ पर चेंज भी कर सकते हैं। मैं इसे ब्लैक ही रहने देता हूँ, ठीक है। उसके बाद में आपको इसमें और भी कई सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर देख ही पा रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप यहाँ पर अपनी जो सेट है आप उसका site health status चेक कर सकते हैं बहुत ही आसानी से यहाँ से सारी जगह।
करता हूँ video आपको अच्छी लगी होगी। video अच्छी लगी video को लाइक करें, चैनल पर है चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके मन में फिर भी किसी प्रकार का कोई भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।